अब लोग निकल चुके अपने सफर में फिलाल आप देख सकते हो काच में विंड्शिल्ड में ठंडी का यह लग चुका है और काच क्लीन नहीं अभी हम लोग जा रहें ट्रैवल कर रहें पुरा गाड़ी लोड हो चुका है कि आप लोग हमारे साथ बने जाएं अब निकल चुके अभी हाइवे के तरफ जाएंगे तो अभी हम लोग यह पेट्रोल पर में रुके हैं और अभी जर्स हम लोग यहां से पेट्रोल बरेगा और फिलाल गाड़ी का हम लोगने हवा वजरत सब चेख दिया है और मेरे पीछे आप देख सकते हो हाइवे हाइवे हम लोग मिल गया बस यहां से अभी हम लोग निकलने वाले हैं हाई में हाई दोस्तों मैं हूं अम्रिता शर्मा तो यह देखिए हम लोग घर से काफी दूर आ चुके हैं यह अपना हाइवे है मेरे तरफ देखा और काफी कुपसूरत हाइवे है गाड़ी चला रहे है और पीच्छे हमारी काफी पब्लिक बैठी है काफी बैठी नग जा रहा है तो दोस्तों यह देखिए हम लोग हाईवे पर ही है और काफी कुपसूरत नग जा रहा है यह देखिए आप देख सकते हैं अब फर्ग एक्चली अचली अब यह देखिए वाव कॉंबे से स्टार्टिग होगी थंडी तो आगे तो बोल नहीं सकते हैं बस एक से हम लोग 40 किलो मेटर आगे है किलो मेटर तक अभी गाड़ी पहुचा है टोटाल शोला सो किलो मेटर जा रहा है उसमें से 40 किलो मेटर निकाल दो उसमें तो यह देखिए दोस्तों तक डार्क फोग है यह का देखा आगे देखांगे निकार में पता हिए का दोस्तों कि देखिए को अज़ें कि हम लोग का ट्रेवल सब किलोमेटर के कम्प्लिट हो चुका है और हम लोग बॉर्डर पर है यहां पर कि अब अब हम लोग यहां पर चाई पीने वाले हैं यहां पर हम चाई भी पिएंगे कि अब है कि अब है कि वसाई से सौव किलोमेटर पर मुझें ब्रेक लिए अब हम लोग आज जो तारीक है वह 26 तारीक और अभी जो टाइम हुआ है है नो बच के पाइटालेश मिनट जो नोगी होटेल में रुके हम लोग सब लोग चाई पी आ है और अभी आम लोग यहां से निकल रहे हैं यह पीछे का जो होटेल था उसमें थोड़ा हम लोग चाई भी पिए चाय नास्ता किया और वाश्रूम अगर गया है अभी गाड़ी यहां तक 100 km तक चल चुका है हर 100 km में हम लोग हाल लेंगे मतलब रुकेंगे हम लोग 100 km में और फिलाल अभी हम लोग रोड पे जा रहे हैं और लोग इदर अभी चॉकलेट वागर है इन लोग खा रहे हैं सब लोग देखते हैं फिलाल इदर चाय थोड़ा मेंगा था 25 रुपे का एक ग्लास चाई तो हम लोग ने वन बाई टू किया है सब चाय को अभी दोस्तों मिलते आगे सूरत के सूरत पहुंच रहे हैं हम लोग सब लोग गाड़ी में इंजॉय भी कर रहे हैं यह देखिए हैं और 26 तारीके और 11 बच के देश्में हो गया है और गाड़ी में बेटे-बेटे मतलब कोई तिक्कत नहीं हुआ हम लोग को आराम से हम लोग आरे हैं अभी तक हम लोग आराम से ही हैं कोई तकलिफ नहीं हुआ है बस अपसोसी बात किया है मतलब अभी एक चीजी यह भी मालो पड़ा है कि इस हाईवे पर नैनो भी डोड करेक्र सवस्साथ करेक्र यहedor जारे है आराम से हुआ है